Welcome to Bharat kitchen. आज बनाएंगे खिला खिला मसालेदार स्वादिष्ट Poha. बिल्कुल नए तरीके से बनाकर तैयार करेंगे, तो आप रेसिपी को पूरा देखें और रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। चलिए देख लेते हैं कि इसको हम किस तरह से बना रहे हैं। ये आधा कप Poha ले लिया है, इसे बड़े बर्तन में डालेंगे और एक गिलास पानी डालेंगे इसके अंदर। चम्मच से थोड़ा सा इसे मिला लेते हैं और इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे। ये प्रोसेस हमें एक मिनट के अंदर करना होता है। पोहे का पानी निकालने के बाद इसको एक मिनट तक टच नहीं करेंगे और फिर उसमें मिलाएंगे आधा चम्मच शुगर और चौथाई चम्मच नमक। नमक और शुगर को पोहे में अच्छे से मिला देंगे, धीरे धीरे मिलाएंगे और इसको वन साइड रख देंगे और कुछ तैयारियां कर लेते हैं। अब एक पैन में एक बड़ा चम्मच तेल गरम कर लेंगे और इसमें डालेंगे आधी कटोरी मूंगफली के दाने। मूंगफली के दानों को सिम गैस पर हल्के हल्के रोस्ट करेंगे और इनका कलर जब गुलाबी सा हो जाएगा इनको निकाल लेंगे। बचे हुए तेल में डालेंगे चौथाई चम्मच Rai और कुछ कड़ी पत्ते। Rai की जगह पर आप इसमें Mustard Seeds भी डाल सकते हैं। एक मीडियम साइज़ की प्याज को हमने लंबा लंबा काट कर लिया है, इसको भी पैन में डालकर ट्रांसपेरेंट होने तक भूनेंगे। एक आलू को हमने पतला पतला काट कर लिया है, इसको भी पैन में डाल देंगे और लगातार चलाते हुए एक मिनट तक सभी मसालों को भूनेंगे। अब डालेंगे इसमें आधी चम्मच हल्दी पाउडर और चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्च और हल्दी को आधे मिनट तक मसाले के साथ इसको भून लेंगे। अब मसाले में डालेंगे चौथाई चम्मच नमक। नमक को भी आलू के मसाले में अच्छे से मिला देंगे और सभी चीज़ों को इस तरह से फैलाकर पैन को ढक देंगे और दो मिनट तक इसी तरह से इसे बनने देंगे। गैस को सिम पर रखेंगे। दो मिनट हो चुके हैं, हम आलू को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, थोड़ा चला कर देखते हैं, आलू थोड़े कच्चे लग रहे हैं। दोबारा से ढक के दो मिनट पकने देंगे। दो मिनट हो चुके हैं, अब फिर से आलू को चेक करेंगे। देखिए, आलू को इस तरह से थोड़ा सा तोड़कर देखेंगे, आलू गल चुका है। अब हम मसाले में दो लंबी कटी हुई मिर्ची डाल देते हैं। आप चाहें तो इसे छोटा छोटा काट कर भी डाल सकते हैं। एक टमाटर को हमने छोटा छोटा काट कर लिया है, इसको भी मसाले में मिला देंगे। और अब डालेंगे Poha. पोहे को धीरे धीरे इसे मिलाएंगे, बिल्कुल भी जल्दी जल्दी इसे नहीं चलाना, नहीं तो Poha जो है मैश हो जाता है। तो आराम से इसे मिलाते हुए हम इसे बनाएंगे। गैस को हम हाई मीडियम पे रखेंगे और इसको दो मिनट तक चला चला कर इसी तरह से बनाएंगे। धीरे धीरे चलाना है, ध्यान रखेंगे। तो ये देखिए, अब हम इसमें डाल रहे हैं हरा धनिया। धनिया को भी इसमें मिला देंगे। ये देखिए, Poha बहुत ज़्यादा सुंदर दिखाई दे रहा है और खाने में बहुत टेस्टी है। अब इसमें आधा नींबू का रस डाल देते हैं और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा। नींबू के रस को भी इसमें मिला देंगे और गैस को ऑफ करके इसे सर्व करेंगे।
बहुत ज़्यादा बढ़िया Poha यहाँ पर बनकर तैयार हुआ है। तो आप रेसिपी को ट्राई करें, आपको पसंद आएगी। इसका टेस्ट बिल्कुल अलग होता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो इसी तरह की नई नई रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और मेरे चैनल का बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगी तो आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। रेसिपी अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.